अगर आपका भी सपना है एयरफोर्स में भर्ती होने का तो ये वीडियो आपके लिए बहुत खास रहने वाली है। Hello students, my name is Azhar Khan and welcome to my YouTube channel khantrickster. So दोस्तों, INDIAN AIRFORCE में अनाउंस की गई है वेरियस पोस्ट के लिए वैकेंसीज। क्या इसमें क्वालिफिकेशन मांगी गई है, क्या इसकी एज लिमिट है, क्या इसका सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है, क्या इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, सब बात करेंगे इस वीडियो में। इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा और उन सभी के साथ जरूर शेयर कीजिएगा जो एयरफोर्स में भर्ती होने का सपना देखते हैं। तो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। कौन सी ये पोस्ट है देखिए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं नंबर ऑफ वैकेंसी की, किसमें कितनी वैकेंसीज यहाँ पर अनाउंस की गई हैं। वेरियस पोस्ट में INDIAN AIRFORCE में ये वैकेंसीज अनाउंस की गई हैं। कौन कौन सी पोस्ट हैं यहाँ पर देखिए, जो टोटल वैकेंसीज हैं दोस्तों वो है 304। फ्लाइंग ऑफिसर की टोटल पोस्ट हैं 29, एडमिनिस्ट्रेशन में 54 वैकेंसीज हैं, लॉजिस्टिक्स में 17, एजुकेशन में 9, अकाउंट्स में 12, वेपन सिस्टम में 17 और एमईटी में 10 वैकेंसीज इसमें टोटल निकाली गई हैं। तो मैं बात कर रहा हूं दोस्तों air force common admission test AFCAT की, राइट। तो वेरियस पोस्ट यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसीज मैंने आपको बता दी। अब बात करते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, इंपॉर्टेंट डेट्स की, कब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। तो फॉर्म 30 मई से निकलना शुरू हो जाएंगे, केवल चार, तीन या चार दिन बाकी हैं इसमें अप्लाई करने के लिए। स्टार्टिंग डेट है 30 मई और लास्ट डेट जो अप्लाई करने की रहेगी वो 28 जून तक रहेगी। और इसका टेंटेटिव एग्जाम जो कंडक्ट करवाया जाएगा अगस्त मंथ में करवाया जाएगा। टेंटेटिव इसलिए है दोस्तों, ये अगस्त से सितंबर सितंबर या अक्टूबर नहीं हो सकता, अगस्त में कहा है तो अगस्त में ही इसका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। तीसरी इंपॉर्टेंट सबसे चीज़ जो आ, आपके लिए है दोस्तों, ये है क्वालिफिकेशन। कौन-कौन से स्टूडेंट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो ये ध्यान से देख लीजिए भाई। क्वालिफिकेशन में मैं आपको बताऊं, अगर आप फ्लाइंग ऑफिसर के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए, और बैचलर डिग्री भी होनी चाहिए ट्वेल्थ के साथ आपने उसमें फिजिक्स और मैथ्स पढ़ा होना चाहिए, जिसमें आपके मिनिमम 50% मार्क्स होने चाहिए, यानी कि आप साइंस साइड से होने चाहिए, जिसमें फिजिक्स और मैथ्स में ट्वेल्थ में आपके 50% मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। अदर पोस्ट के लिए आपके पास होनी चाहिए bachelor degree with minimum 60% marks, ठीक है। और आगे देखिए, अकाउंट्स के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं, बैचलर डिग्री होना चाहिए, होनी चाहिए विद कॉमर्स, राइट। अब देखिए इसमें हाइट भी आपकी रिक्वायर्ड है, हाइट मांगी गई है one fifty seven point five centimetre male all other post के लिए, और 162.5 सेंटीमीटर मांगी गई है फॉर फ्लाइंग ऑफिसर्स के लिए, और फीमेल्स के लिए 152 सेंटीमीटर फॉर फीमेल्स आपकी हाइट मांगी गई है, ठीक है। तो रिक्वायरमेंट चेक कर लेना, अगर इनमें क्वालिफिकेशन और हाइट इतनी है तो अप्लाई ज़रूर कीजिएगा। बहुत शानदार वैकेंसी है, बहुत इज्जतदार वैकेंसी है, बहुत ज़्यादा इज्जत भी मिलेगी और शोहरत भी मिलेगी इस पोस्ट में आपको, ठीक है भाई।
सो, यहाँ पर देखिए एग्जामिनेशन पैटर्न में हर एक पोस्ट के लिए डिस्कस करता हूँ, क्योंकि आपका सिलेक्शन इसी से होना है, तैयारी जो करोगे आप इसी की करोगे तभी आप इसमें सिलेक्ट हो सकते हो, ठीक है भाई। सो यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट की मैं बात करूँ तो verbal ability in English, general awareness, reasoning and military aptitude, numerical ability. तीस क्वेश्चन इसके, पच्चीस पच्चीस इसके और बीस इसके। हर एक क्वेश्चन तीन मार्क्स का है दोस्तों इसमें। और टोटल टाइम जो मिल रहा है आपको दो घंटे का इसमें आपको टाइम समय मिलेगा ओवरऑल, ठीक है भाई। ओवरऑल कोई इंडिविजुअल टाइमिंग नहीं है इसमें इंडिविजुअल सब्जेक्ट के लिए, जैसे बैंकिंग के एग्जाम्स में होती है, ठीक है। तो भाई नेगेटिव मार्किंग जो है वो एक मार्क, यानी कि अगर आप एक क्वेश्चन गलत करे, करते हो तो एक मार्क कटेगा आपका, ठीक है भाई। सो यहाँ पर देखिए ये थी हमारी इसकी रिटन एग्जाम का पैटर्न। अब यहाँ पर देखिए स्टेप्स टू प्रिपेयर, कैसे आपको प्रिपेयर करना है भाई। यहाँ पर देखिए स्टेज वन, सबसे पहले आपको सिर्फ एक सीबीटी क्लियर नहीं करना आपको। यहाँ पर देखिए कौन-कौन से स्टेप्स हैं जो आपको क्लियर करने पड़ेंगे। यहाँ पर डिटेल में मैंने आपका ये स्क्रीनशॉट ले लिया है, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसकी डिटेल जानने के लिए। तो सबसे पहले भाई एफ कैट रिटन एग्जाम जो मैंने आपको पैटर्न बता दिया, ये क्वालिफाई करोगे, ठीक है। इसके बाद क्या होगा आपका, स्टेज टू में आप जाओगे, A F S B testing होगी आपकी। Successful candidates from the written examination undergo testing at the air force selection board, ठीक है। टेस्टिंग के लिए जाओगे, देन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी आपकी, देन मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, देन आपका फाइनल कॉन्फ्रेंस होगी। A final conference is conducted by assessors, psychologist, ground testing officer, inter interviewing officer to determine the candidates overall performance. Qualified candidates complete necessary document provided by the board, ठीक है भाई। सो, यहाँ पर देखिए लास्ट में जाकर आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी, तो फाइनल कैंडिडेट यहाँ पर ये लिस्ट आपकी जब निकलेगी तब आपका पता चलेगा कि आपका इसमें सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है। इन स्टेप्स से आपको गुजरना पड़ेगा। तो भाई जब इज्जत और शोहरत दोनों चीज़ें बहुत शानदार हैं इस वैकेंसी की, तो थोड़ी तो मेहनत आपको करनी पड़ेगी सिलेक्शन के लिए, राइट। सो ये थी डिटेल में इसकी बात दोस्तों। अगर INDIAN AIRFORCE का सपना देखते हो तो ज़रूर अप्लाई कीजिएगा अगर इस क्वालिफिकेशन में लाई करते हो, ठीक है। सो ऐसी और एग्जामिनेशन अपडेट्स के लिए, मैथ्स और रीजनिंग को आसान तरीके से पढ़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मौज लो, रोज लो, ना मिले तो खोज लो। Have a nice day.